The elephant whisperers जो कि एक भारतीय डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म है, जिसने आज के दिन बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट्स का Oscar Award अपने नाम करके पूरी दुनिया में भारतीय सिनेमा का डंका बजाया है। आप में से बहुत से लोगों को इस शॉर्ट फ़िल्म के बारे में शायद मालूम नहीं होगा। इस शॉर्ट फ़िल्म की कहानी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल है और इसे बहुत ही बढ़िया तरीके से पर्दे पर दिखाया गया है। इसी के चलते इसे Oscar Award से आज नवाजा गया। बात करें इस शॉर्ट फ़िल्म की कहानी की तो ये साउथ के कपल बोमन और बेली और रघु नाम के बेबी एलिफेंट के इर्द गिर्द घूमती है। कहानी में दिखाया गया है कि कैसे एक कपल एक अनाथ बेबी हाथी की देखभाल करने के लिए अपना जीवन समर्पित करते हैं, एक परिवार बनाते हैं। इस शॉर्ट फ़िल्म को कार्तिकी गोंसाल्वेज ने निर्देशित और गुनीत मोगा ने प्रोड्यूस किया है। The elephant whisperers ने वह कारनामा करके दिखाया है, जो आज तक कोई भी भारतीय प्रोडक्शन हाउस नहीं कर पाया है। आज का दिन भारतीय सिनेमा में सुनहरे अक्षरों से लिखा जाएगा। ऐसी और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।